नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अक्षय। आज हम रिव्यू करेंगे new grand i10 nios का। टोटल एट कलर्स के अंदर आती है। आप एक्वा टील ब्लू कलर देख रहे हैं। प्राइस की बात करें तो शुरू होती है five lakh seventy three thousand four hundred rupees ex showroom से। टॉप मॉडल की कीमत है eight lakh fifty one thousand four hundred rupees ex showroom. और ये आप स्पोर्ट्स ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देख रहे हैं, जिसकी प्राइस है seven lakh seventy eight thousand six hundred rupees ex showroom. शुरू करने से पहले हम धन्यवाद करना चाहेंगे HISAR Hyundai का, जिन्होंने हमें वीडियो बनाने की परमिशन दी है। शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए और विजिट कीजिए HISAR Hyundai. बात करते हैं हम सबसे पहले सेफ्टी की। यहाँ पर आपको six air bag standard, E S C, V S M, H A C, A B S with E B D, seat belt pretensioner, load limiter, T P M S, speed sensing door locks, impact sensing auto door unlock, central locking, emergency stop signal, speed alert, seat belt reminder जैसे फीचर्स मिलेंगे आपको आपकी new Hyundai i10 grand Nios Sportz के अंदर। बात करते हैं हम अब इंजन की। यहाँ पर आपको 1197 सीसी का 1.2 लीटर कापा पेट्रोल इंजन मिलता है, जिसकी पावर 83 PS 6000 RPM पर। टॉर्क की बात करें तो 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है 4000 आरपीएम पर। कुछ इस प्रकार की आपको की मिलती है। की के ऊपर आपको लॉक अनलॉक और बूट ओपन करने का बटन मिलता है। आपको टू की मिलती है, जो कि कुछ इस प्रकार की आपको दिखती है। जब आप की को रोटेट करेंगे तो आपके बैक साइड पर आपको Hyundai का लोगो मिलता है, जो कि कुछ इस प्रकार का आपको दिखता है। बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट लुक से। यहाँ पर आपको मिलता है Hyundai का लोगो, बहुत ही बड़ा लोगो है। यहाँ पर आपको मिलती है ब्लैक पेंटेड रेडिएटर ग्रिल। यहाँ पर आप टोइंग हुक लगा पाएंगे और यहाँ पर आप नंबर प्लेट अपनी लगा पाएंगे। और यहाँ पर आपको मिलते हैं एलईडी डीआरएल, जो कि आपको कुछ इस प्रकार से दिखते हैं। और यहाँ पर आपको एयर वेंट दिया गया है, जो कि फंक्शनेबल है। उसी के ऊपर आपको मिलते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प इंडिकेटर के साथ, जो कुछ इस प्रकार से आपको दिखेंगे। दूसरी साइड भी आपको आपका प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है, उसी के नीचे आपको एलईडी डीआरएल और उसी के नीचे आपको फंक्शनल एयर वेंट मिलता है। बात करें फ्रंट सस्पेंशन की, यहाँ पर आपको मिलता है MacPherson strut gas type suspension. बात करें फ्रंट ब्रेक की, यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक मिलती है। फ्रंट टायर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है one seventy five sixty R fifteen steel wheel, जो कुछ इस प्रकार से आपको दिखता है। वाइपर्स, यहाँ पर आपको body colour O R V M मिलते हैं with L E D turn indicator के साथ आते हैं जो।
बॉडी कलर आपको डोर हैंडल मिलते हैं। लेंथ आपको 3.8 मीटर मिलती है, विड्थ आपको 1.5 मीटर मिलती है। रूफ रेल्स है, जी आई टेन की बैजिंग है, 37 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। बात करें रेयर सस्पेंशन की, यहाँ पर आपको couple torsion beam axle rear suspension मिलता है। ड्रम ब्रेक के साथ आता है रेयर टायर। यहाँ पर आपको one seventy five sixty R fifteen का स्टील व्हील मिलता है, जो कुछ इस प्रकार से दिखता है। शार्क फिन एंटीना, यहाँ पर high mount stop lamp, rear defogger, connected LED tail light है। ग्रैंड आई टेन की बैजिंग, Hyundai की बैजिंग, ये आपको रेयर कैमरा मिलता है। आई ओ एस की बैजिंग, स्पोर्ट्स की बैजिंग, ऐसी दिखती है आपकी रेयर लुक। रिफ्लेक्टर, यहाँ पर आप नंबर प्लेट लगा पाएंगे, ऊपर लाइट मिलती है। टू रेयर पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, रिफ्लेक्टर, यहाँ पर आपका एग्जॉस्ट नोट और आपका टोइंग हुक मिलता है। कुछ इस प्रकार से आपको दिखती है रेयर से। बूट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है 260 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। लाइट आती है आपको, हैजर्ड ट्रायंगल है। आप जब इसे उठाएंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है स्पेयर व्हील। बात करें स्पेयर व्हील के टायर सेक्शन की, यहाँ पर आपको मिलता है one sixty five seventy R fourteen eighty one T tyre section. Video pause कर कर आप टायर सेक्शन देख सकते हैं। कुछ ये आपको बूट स्पेस मिलता है। आइए अब हम ड्राइवर साइड जो डोर है उसे ओपन करके देखते हैं। ड्राइवर साइड डोर के ऊपर आपको मैनुअल की लगाने के लिए ऑप्शन दिया जाता है। जब आप इसे खींचेंगे तो आपका कुछ इस प्रकार का इंटीरियर मिलता है। ग्रे एंड ब्लैक थीम है। सिल्वर फिनिश में आपको लीवर मिलते हैं, ये आपका लॉक करने के लिए। यहाँ पर आपको मिलते हैं ओ आर वी एम के एडजस्टमेंट, डोर लॉक अनलॉक के लिए बटन दिए गए हैं और आपके पावर विंडो के कंट्रोल्स। साइड में आपको थोड़ी सी स्पेस दी जाती है और उसी के ही नीचे आपको बोतल होल्डर और थोड़ी सी स्पेस दी जाती है। और ये आपका स्पीकर, यहाँ से आप मैनुअली एडजस्ट कर पाएंगे अपनी ड्राइवर साइड सीट। और जब आप इसे पीछे करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है फ्यूल लिड ओपन करने का बटन मिलता है और यहाँ पर आपको आपकी ब्रेक और रेस मिलती है। डेड फुट पेडल भी मिलता है, आपका ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने का बटन और आपको लाइट एडजस्टमेंट का स्विच। यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट मिलता है एसी वेंट्स के चारों तरफ। यहाँ पर आप लगा पाएंगे अपनी की। इंजन स्टार्ट स्टॉप आपको ओनली टॉप मॉडल में मिलेगा। और ऐसा दिखता है आपका स्टीयरिंग व्हील। स्टीयरिंग व्हील के ऊपर आपको सिल्वर फिनिश मिलती है। लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील नहीं आता है इसमें, वो ओनली आपको टॉप मॉडल में मिलेगा।
आपकी स्लो फिनिश, यहाँ से आप टिल्ट कर पाएंगे अपना स्टीयरिंग व्हील। और यहाँ पर आपको मिलते हैं कंट्रोल्स आपकी एमआईडी के और आपके क्रूज कंट्रोल के। यहाँ पर आपको Hyundai का लोगो, एयरबैग की बैजिंग। यहाँ पर आपको स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल मिलते हैं आपके इंफोटेनमेंट के, कॉल का और वॉइस रिकॉग्निशन का। यहाँ पर आपका वाइपर्स का कंट्रोल, यहाँ पर आपका लाइट्स का कंट्रोल। ऐसी दिखती है आपकी एमआईडी। ऑन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको दिखती है। ये आपको शो करेगा आपका tachometer, door and tail gate ajar, low fuel warning, dual trip meter, distance to empty, average fuel consumption, intense fuel consumption, average vehicle speed, service reminder. और सेंटर में आपको दिख पा रहा होगा 8.89 सेंटीमीटर का speedometer with multifunctional information display मिलता है लेस टाइम के साथ। आपको सीट बेल्ट रिमाइंडर भी मिलता है इसके अंदर और आपका आरपीएम भी शो होता है यहाँ पर। टीपीएमएस भी आपको यहीं पर शो होगा। यूज़र सेटिंग में आपको door, light, service interval, other features, language, reset कर पाएंगे। फ्यूल इकोनॉमी, माइलेज और गियर शिफ्ट इंडिकेशन भी आपको यहीं पर ही शो होगा। इंजन टेम्परेचर भी आपको यहीं पर शो होगा। ऐसा दिखता है आपका dashboard. Premium piano black insert है एसी के all around, grey and black का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पर आपको थोड़ी सी स्पेस मिलती है और यहाँ पर आपका कूल्ड ग्लव बॉक्स मिलता है और यहाँ पर आपको एसी वेंट्स मिलते हैं। सेंटर में हज़ार्ड लाइट का स्विच मिलता है और यहाँ पर आपको मिलता है 8 इंच का touch screen infotainment display, audio with smart navigation के साथ। एप्पल कारप्ले भी सपोर्ट करता है, एंड्रॉयड ऑटो भी सपोर्ट करता है, वॉइस रेगुलेशन के साथ आता है। आपको साइड में बटन दिए गए हैं, sleek, track, setup, radio, media, और यहाँ से आप डिस्प्ले के सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं। ब्राइटनेस, साउंड की सेटिंग अगर आपको चेंज करनी हो तो यहाँ से आप कर पाएंगे। Equalizer, guidance, radio noise control, driver assist warning, connected devices, position, premium sound. Device connection के अंदर आपको Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay मिलेगा।
बटन के अंदर आपको कस्टम बटन है, उसे आप सेट कर पाएंगे अपने हिसाब से। जनरल के अंदर आपको यहाँ पर version info, system info, Bluetooth remote, date time, language, keyboard, multimedia settings, default ये सब मिलेगा। और उसी के नीचे आपको मिलते हैं आपके एसी के कंट्रोल्स और यहाँ पर आपको मिलते हैं फ्रंट एंड रियर एसी के कंट्रोल्स। एसी की बात करें तो आपको मैनुअल और ऑटो दोनों ही मिलता है। और उसी के नीचे ही आपको यूएसबी टाइप सी 12 वोल्ट का पावर सॉकेट और आपको यूएसबी टाइप ए मिलता है। यहाँ से आप एडजस्ट कर पाएंगे फ़ैन की स्पीड और टेम्परेचर दूसरी साइड आपसे सेट होगा। 12 वोल्ट पावर सॉकेट यूज़ करने के लिए आपको इसे हटाना पड़ेगा और आप कुछ इस प्रकार से इसे यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पर आपको वायरलेस चार्जिंग पैड आता है ओनली टॉप मॉडल में, वैसे थोड़ी सी स्पेस दी गई है। यहाँ पर आपको 5 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आता है। ट्रांसमिशन गियर नॉब के ऊपर आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिलती है। उसी के साथ आपको कप होल्डर मिलते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस दी गई है। ये आपकी हैंड ब्रेक, आर्म रेस्ट आपको नहीं मिलता है। सीट बेल्ट्स ऐसी दिखती है आपकी सीट्स। नियोस की आपको ब्रांडिंग मिलती है सीट्स के ऊपर। ग्रे कलर्स में आपको सीट्स आती है। ये आपकी seat belt, adjustable seats belt नहीं आती है। यहाँ पर आपको मिलता है I R V M और इसे ओपन करने के बाद हम आपको बताएंगे कि ये बहुत सारी स्पेस छोड़ देता है। आपको माइक, को पैसेंजर साइड आपको मिरर मिलता है और उसी के ऊपर आपको ग्रैब हैंडल मिलता है, ये भी स्पेस छोड़ता है। और यहाँ पर आपको लाइट मिलती है येलो। ड्राइवर साइड आपको ग्रैब हैंडल नहीं दिया जाता है। आइए चलते हैं रियर सीट्स में और वहाँ से बात करते हैं अब आगे की। जब आप इसे ओपन करेंगे तो आपको डोर के ऊपर आपका लीवर जो कि सिल्वर फिनिश में, आपका लॉक करने के लिए बटन, पावर विंडो का बटन, आपका स्पेस, यहाँ पर स्पीकर और पीछे थोड़ी सी स्पेस। ऐसी दिखती है आपकी रेयर सीट। आपकी थ्री पॉइंट सीट बेल्ट आती है रेयर में। एडजस्टेबल हेड रेस्ट मिलते हैं। ये आपकी आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट आपको मिलता है रेयर में। मैगजीन होल्डर नहीं मिलता है। ये स्पेस आपको मिलती है। मेरी हाइट है five point eight feet. Under thigh support कुछ इतना है। यहाँ पर आपको मिलता है रेयर एसी वेंट। उसी के नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट मिलता है। और यहाँ पर आपको मिलता है ग्रैब हैंडल बोथ साइड्स, लेकिन हुक एक ही साइड दिया गया है। और कुछ इतना हेड स्पेस मिलता है आपको। और ऐसा दिखता है आपका रेयर से डैशबोर्ड। विड्थ आपको 1.6 मीटर मिलती है। व्हील बेस आपको 2.4 मीटर मिलता है। ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm मिलती है आपको। हाइट आपको 1.5 मीटर, लेंथ आपको 3.8 मीटर, टर्निंग रेडियस आपको 4.7 मीटर मिलता है। तो ये कुछ था आपकी न्यू i10 ग्रैंड के अंदर। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपके सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। बताइए कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। भारत माता की जय। जय हिंद।